टिम इंडिया के ओल्राउंडर हार्दिक पांडिया ने एक चैनल को दिये इंटर्व्यू में एक ऐसा खुलासा किया है जिसने सब के होश उडा दिये हैं जी हाँ कोई सोच भी नहीं सकता है कि पांडिया जेल की सलाखों के पीछे जा सकते हैं लेकिन पांडिया ने खुद बताया कि वेस्ट इंडीस के खिलाडी किरोन पॉलाड की वज़े से वो सलाखों के पीछे पहुंच सकते थे दस पॉलाड का जिक्र करते हुए पांडिया ने बताया कि विंडीस दोरे के वक्त उनके साथ पॉलाड मौजूद है उस दोरान पॉलाड ने सोच लिया था कि वे मेरे साथ मजाग करने वाले हैं उन्होंने पॉलिस अधिकारी को बुलाया जो वास्तव में उनका दोस्त था उस पॉलिस अफसर ने मुझे गिरिफतार करने की कोशिश की शुरू में तो मुझे मजाग लगा लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब मुझे लगने लगा कि ये मामला गंभीर हो गया है और मैं शांत हो गया मैंने सोच लिया था कि मुझे टीम इंडिया को फोन कर लेना चाहिए लेकिन मुझे टराने के लिए जब पॉलिस अफसर ने किसी और को फोन करने की कोशिश की तो इसने फोन को उल्टा पकड़ा हुआ था जिसको देख कर मैं समझ गया कि ये दोनों मिलकर मेरी टांग खीचाई कर रहे है पांडिया ने बताया कि बाद में पॉलाड ने उनसे पूछा कि मैं इस पर क्यों शांग था जिसके जवाब में मैंने कहा कि अगर तुम मेरे साथ हो तो मुझे कुछ नहीं होगा मैं तुम्हारे शेहर में हूँ मजाग मजाग में सही लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि पॉलाड की वज़े से पांडिया जेल की सलाकों के पीछे जा सकते थे एनमेफ निउस के रिपोर्ट